नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हो आप सब। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करेंगे गेहूं की खेती के बारे में। किसान भाइयों, अगर हम बात करते हैं जब गेहूं के उत्पादन की, अच्छे उत्पादन की, तो इसका सीधा संबंध होता है कि, कि हमारे गेहूं के खेत में जितने ज़्यादा कल्ले होंगे, यानी हमारे जो गेहूं की फसल है जितनी अच्छी होगी, जितने ज़्यादा स्टेम्स होंगे एक पौधे में, उतनी ही ज़्यादा उसमें बालियाँ आएंगी। तो किसान भाइयों, सीधा सीधा संबंध है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले बनाने हैं अपने खेत में। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हमारा गेहूं का उत्पादन बढ़ जाए और जो हमारी गेहूं की खेती है बहुत शानदार हो, जो आसपास के किसान भी वो भी देख करके कहें कि पता नहीं क्या लगाया है इस खेत में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं गेहूं की एक micronutrients की बहुत शानदार एक फर्टिलाइज़र की, जिसका प्रयोग अगर आप अपने खेतों में करते हैं तो बहुत अच्छे से हमारा गेहूं का उत्पादन बढ़ जाएगा। किसान भाइयों, अगर आप भी जानना चाहते हो तो वो कौन सा उर्वरक है, तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप जान पाएंगे, क्योंकि पूरी जानकारी ही अच्छे से समझ पाओगे कि हम कब लगाएं, कितनी मात्रा में लगाएं और कैसे लगाएं। तो इस वीडियो को पूरा देखें और बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं हम वो कौन सा फर्टिलाइज़र है जिसका प्रयोग करके हम अपने गेहूं का उत्पादन बढ़ा सकते हैं। तो किसान भाइयों, वो है majorsol, व्हीट स्पेशल के नाम से आएगा ये majorsol. अब बात करते हैं इसमें इसको किस लिए लगाना चाहिए। तो किसान भाइयों, ये micronutrients है, यानी इसके अंदर हमें फास्फोरस मिलेगा पंद्रह परसेंट, पोटेशियम मिलेगा पंद्रह परसेंट, मैंगनीज मिलेगा पंद्रह परसेंट, जिंक मिलेगा ढाई परसेंट और सल्फर भी बारह परसेंट मिलेगा। यानी ये जो है एक micronutrients है, यानी हमारे पेड़ जो गेहूं का पौधा है उसके लिए जितनी भी न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है वो सब इस एक पैकेट के अंदर मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, majorsol व्हीट स्पेशल के नाम से ये फर्टिलाइज़र आता है। अब इसका फ़ायदा क्या है, क्यों हमें इसको अपने खेतों में लगाना चाहिए? तो ये majorsol जो व्हीट स्पेशल है ये स्पेशली गेहूं के लिए डिज़ाइन किया गया है। खास करके इसका काम होता है गेहूं में जो जो micronutrients हैं उनकी आपूर्ति करता है। इसके अलावा जो कल्ले हैं उसकी संख्या बढ़ाता है और जो अनाज की गुणवत्ता है यानी क्वालिटी है वो भी अच्छे से सही करता है, क्योंकि जो गेहूं होता है मोटा होता है दाना और उसमें चिकनाहट होती है, साफ दिखता है और कीटों और बीमारियों के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता इसका प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। तो ये सब इसके द्वारा हम अपने खेतों में कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात होती है अब इसका प्रयोग हमें कैसे करना चाहिए। तो इसके लिए हमें लगभग दो से तीन ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से इसका प्रयोग हमें अपने खेतों में करना चाहिए। दूसरे हिसाब से कहें तो अगर हम 500 एमएल में अगर ये लेते हैं 500 ग्राम में तो 150 से 200 लीटर पानी में इसको घोल करके अपने खेत में छिड़काव करना चाहिए। अगर इसका छिड़काव करते हैं तो इससे हमने जितनी भी फ़ायदे बताए वो सब इसको इसमें मिलेंगे आपको। अब क्योंकि इसमें फॉस्फोरस है, पोटेशियम है, जिंक है, सल्फ़र है और ये सभी इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं और ये वृद्धि, जड़ में वृद्धि करता है, कल्ले फूटने में, और जब पौधा बड़ा होता है, जब दाने आने लगते हैं तो दाने को भरने में भी इसका बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है और साथ में मिट्टी को जोड़ता है, जिससे जड़ें अच्छे से वृद्धि करती हैं। या और इसके साथ में इसमें फसल की प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ाता है। किसान भाइयों, इसमें सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो एक अनाज की फसल के लिए ज़रूरत होती है। अगर हम इसका अप, प्रयोग अपने खेत में करते हैं तो हमारी फसल जो होगी बहुत शानदार होगी और हमारा खेत में जितनी भी कल्ले हैं उन सबसे जो बालियाँ निकलेंगी बहुत शानदार और गेहूँ का जो साइज़ होगा वो भी काफ़ी मोटा होगा। ये एक जैविक है, micronutrients हैं, सारे न्यूट्रिएंट्स इससे हमें मिल जाएंगे, तो इसका प्रयोग हमें अपने खेत में करना चाहिए। किसान भाइयों, बात करते हैं कि इसमें प्रयोग कभी भी कर सकते हैं, तो हम लगभग 40 से 45 दिन का जब गेहूं हो जाए और हमारे खेत में हल्की हल्की नमी हो तो इसका छिड़काव हमें अपने खेत में कर देना चाहिए। किसान भाइयों, इसका प्रयोग ज़रूर करें और इसमें जो भी हम आपको फसल दिखा रहे हैं, हमने इसका प्रयोग किया है। देखिए इसमें कितने शानदार कल्ले निकल के आए हैं। तो आप भी इसका प्रयोग करें और इसका फ़ायदा उठाएं। micronutrient से कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसका प्रयोग करोगे तो डेफिनेटली आपके जो खेतों में गेहूं में हैं जो कल्ले हैं वो बहुत बेतादाद में बढ़ जाएंगे और इससे आपका फसल उत्पादन भी बढ़ जाएगा। किसान भाइयों, इस तरीके की वीडियो देखने के लिए ना मेरा चैनल एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं बनाता रहता हूँ जिससे आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए।